अगर आपको physics, chemistry या math में किसी भी प्रकार की problem होती है तो आप doubtnut ape का प्रव्यूग कर सकते हैं तो आईए जानते हैं कि doubtnut ape कैसे काम करता है doubtnut ape का मैं description में link दे दूँगा उस पर click करना है click करने के बाद आपको camera पर click करना है और जो भी question है आपका उस question को खीच लेना है खीचने के बाद उसे select कर लेना है तो जैसे कि मैं यहाँ पर select कर लिया select करने के बाद find solution पर click करना है कुछ इस तरह से find करेगा और इसका solution आपको दे देगा description में इस एप का link दिया है वहाँ से भी download आप करना है तो आप हमारे चैनल को subscribe जरूर करे यहाँ आपको प्रति दिन free life classes करा जाता है साथ ही प्रतिक संडे को test लिया जाता है परिछा के दो महिने पहले से unsolved board paper hall करा जाएगा आप समय से तैयार रहे Hello Class 12 Maths NCRT समाकलन integration का यह वीडियो बना जा रहा है प्रशनावली 7G, 7J और 7J में यह सबसे अंतिम भागे भाग नंबर 4 इस भाग में हम 9 question से लेके पूरे 15 question तक पूरे complete करेंगे जो की आपके प्रशनावली में 15 question मौझूद है तो चलिए देर ना करते हुए आपका 9 number से question हम सुरू करेंगे और 15 तक completely बताएंगे तेखी 9 number का question है integration x bracket में log x का whole square dx इसको आप प्रथम बनाईए और इसको द्विती बनाईए दू फननों का खंडश समाकलन हम करेंगे खंडश समाकलन करने पर चलिए खंडश समाकलन करते हैं इसका तो यह हो गया प्रथम log x का whole square प्रथम और द्विती का x dx minus d by dx प्रथम करेंगे log x का whole square फिर x dx और total का क्या हो जाएगा dx हो जाएगा यह हो गया log x का whole square into x square upon 2 इसका समाकलन कर लिया minus इसका ओकलन हो जाएगा 2 log x into 1 upon x यह इसका ओकलन फिर इसका हो जाएगा x square upon 2 और total का क्या हो जाएगा dx आगे समझ लीजिए यह हो जाएगा x square upon 2 log x का whole square minus करेंगे यह जो 2 दिख रहा है 2 से 2 उड़ जाएगा ठीक है यहां पर मैं काटूँगा नहीं उड़ा दूँगा अब आगे x से x को उड़ा देते हैं बचा क्या बचा log x into x dx यह बच जाएगा log x x यहां पर भी प्रथम और दूथी बनाएंगे और लिखेंगे पुनह खंडश समाकलन करनी पर पुनह खंडश समाकलन करेंगे तो यह क्या हो जाएगा पहले छोड़ देंगे इसो x square upon 2 और log x का whole square माइनस करेंगे अब यहां पर बनाएंगे प्रथम हो गया log x into दूथी का समाकलन कर लिया माइनस समाकलन प्रथम का ओकलन दूथी का समाकलन और टोटल का dx ठीक है आगे समझिए x square upon 2 log x power 2 माइनस अब यहां पर है इसको छोड़ देंगे x square upon 2 log x माइनस इसमें x से x cancel 1 upon 2 को आगे ले लेंगे और यहां पर x dx हो जाएगा ठीक है अब समझिए यह हो जाएगा x square upon 2 log x का whole square माइनस इसको लिखेंगे x square upon 2 log x और यह माइनस माइनस प्लस 1 upon 2 इंटू इसका हो जाएगा x square upon 2 और प्लस c समझ में आ रही है देखिए x square upon 2 यह value तो यह value कि अवल log x है और यह log square कभी भी इसको cancel मत करिएगा नई तो आप घाटे में जा सकते हैं घाटे में नहीं जाना है यह value हमें सभी में common दिख रहा है common करेंगे x square upon 2 यह हो जाएगा log x का whole square और माइनस इसमें क्या बचेगा log x और यह हो जाएगा plus इसमें बचेगा 1 upon 2 यह हो जाएगा 1 upon 2 तो 1 upon 2 को भी आप common कर सकते हैं अगर 1 upon 2 को भी common करेंगे तो इसमें 2 लगाना पड़ेगा ठीक है लगा सकते हैं plus c इतना करके आप छोड़ सकते हैं आपका answer यहाँ पे भी मिल जाएगा अगर आप अपने answer से match कराना चाते हैं तो इसके लिए क्या करना पड़ेगा यह तो हो जाएगा 4 आप 4 कर लिजिए इसका उड़ा करके 4 कर लिजिए तो अभी आपको मिल जाएगा answer चली question number 10 देखिए देखिए question number 10 integration cot inverse 1 plus x square minus x dx इस cot को पहले हम 10 में change करेंगे कैसे इसको लिखेंगे 10 inverse और इस angle को मैं change कर देता हूँ 1 upon 1 plus x square minus x यह change कर दिया angle में और यह dx तो 10 inverse इस तरह से मैंने change कर लिया अब इस 1 को मैं थोड़ा चा change करता हूँ कैसे इसमें x को जोड़ कर और देखिए कैसे यह हो गया 10 inverse इस 1 को क्या लिखेंगे x plus 1 minus x ऐसे लिख सकते हैं x से x cancel हो जागा 1 हमें मिल जागा नीचे 1 plus x square minus x इस तरह से यह हो गया और यह dx अब यहाँ पर आपको एक चीज़ देखने को मिलेगा x plus 1 minus x upon 1 minus x minus x मतलब यह किसका formula दिख रहा है यहाँ पर मैं आपको formula भी बताऊंगा formula किसका है तरिकोर्ण मिती फ़लन का जो होता है 10 inverse x plus 10 inverse y बराबर 10 inverse x plus y upon 1 minus x y यह आपका formula होता है तरिकोर्ण मिती फ़लन का तो यहाँ पर यह जो value दिख रहा है यह वाला काम यहाँ पर दिख रहा है हमें इस से यह बनाना है इस रूप का बना सकते हैं चलिए बनाते हैं तो यह हो जाएगा integration 10 inverse x हो जाएगा और plus 10 inverse 1 minus x ठीक है तो मैंने कह किया इस चीज को इस formula से मैंने इस तरह चैनल दिया 10 inverse x plus 10 inverse 1 minus x एंगल से यह x है यह x दिख रहा है और यह y दिख रहा है xy xy ठीक है मैंने इस तरह चैनल कर लिया और यह total का dx इसके बाद क्या करेंगे आला गलाग समाक्लाण करेंगे यह हो जाएगा 10 inverse x into 1 dx यह पहला हो गया plus लगाएगे इसको लिखेंगे 10 inverse 1 minus x into 1 dx इतना तक तू समझ में आगया लेकिन इस वाले में समाक्लाण करने में लफडा होगा इसमें लफडा नहीं हो सकता तो इस लफडे को मैं क्या करता हूँ? मान लेता हूँ माना 1 minus x बराबर t तो यह हो जाएगा minus dx बराबर dt या dx बराबर minus dt तो यह चीजे इसमें पूट करेंगे इसका अलग खंड सा समाक्लाण करेंगे अब दोनों का खंड सा समाक्लाण हम कर लेते हैं लेकि करने से पहले मुझे यह वैलू इसमें पूट करना चीजे था तब जाके समाक्लाण करना चीजे था तो यह इस टेप आप एक लाइन बाद पूट करिएगा तो बेटर रहेगा यह हो जाएगा 10 inverse x into 1 dx प्लस इसमें प प्रथम यह हो गया द्विती इसको 1 बनाएंगे यह हो जाएगा द्विती यह हो गया प्रथम और यह हो गया द्विती इसका हम खंड सा समाक्लाण करेंगे चलिए कर लेते हैं देखिए यह हो जाएगा 10 inverse x और इसका x हो जाएगा integration इसका ओक्लाण करेंगे 1 upon 1 plus x square और dx ठीक है और इसमें यह हो गया प्रथम द्विती का समाकलन माइनस करेंगे प्रथम का ओकलन और द्विती का समाकलन करेंगे तो x मिल जाएगा उस x को मैं उपर लिख लेता हूँ यह हो गया फिर करेंगे प्लस इसमें करेंगे तो यह हो गया प्रतम 10 इनवर्श्ट्टी जूती का T मिल जाएगा माइनस करेंगे प्रतम का आउकलन 1 upon 1 plus T square into T dt यह इस तरह से हमें यह मिल गया लेकिन यह जो माइनस T है यह माइनस हमारा यहाँ पे चला जागा तो माइनस माइ गा X 10 inverse X, फिर minus, X upon 1 plus X square का समाकलन करेंगे, तो यह हो जागा 1 upon 2 log 1 plus X square, आप समाकलन कर लीजेगा, प्लस, यह हो जागा T 10 inverse T, फिर प्लस, इसका भी समाकलन करेंगे, तो 1 upon 2 log 1 plus T square, और प्लस C, सबका मैंने कर लिया, बस जहाँ-जहाँ पर T दिख रहा है, उसका मान पुट करना है, तो T बरावर मैंने क्या माना था? T बरावर मैंने 1 minus X माना था, तो चली यह पुट कर लेते हैं, X 10 inverse X minus 1 upon 2 log 1 plus X square, और प्लस, T का वैल्यू है, 1 minus X log 1 minus X plus 1 upon 2 log, यह हो जाएगा 1 plus, इसका वैल्यू है, 1 minus X से रखेंगे, उसका square करेंगे, तो उसका square A plus B के होलिकार चे फॉर्मुला हम तोड़ेंगे, तो वह हो जाएगा, A square और minus 2AB plus B square, यह इस तरह से मिल जाएगा, अब प्लस C, इसको हल करेंगे, तो यह जो 1 मिलेगा, 1, 1 हमें मिलके 2 हो जाएगा, 1 और 1 मिलके 2, X, 10 inverse X minus 1 upon 2, log 1 plus X square plus 1 minus X, log 1 minus X plus 1 upon 2, log, और इसमें क्या हो जाएगा, 2 plus X square minus 2X, यह मिल जाएगा, और प्लस C कर लिजिए, इतना छोड़ दीजिए, आपका answer मिल जाएगा, ठीक है, या तो common कर लिजिए 2 को, उस तरह से भी आप कर सकते हैं, question number 11 देखिए, आप देखिए question number 11, integration X square E power X dx, अब यहाँ पे आपको क्या करना पड़ेगा, इसको प्रथम इसको दूती बनाना पड़ेगा, यह हो गया प्रथम दूती का समा कलन, minus, प्रथम का ओकलन करेंगे, 2X और दूती का समा कलन, और dx, ठीक है, यह हो गया X square E power X minus, यहा dx, इसमें पुना प्रथम और दूती बनाएंगे, और लिखेंगे, पुना खंडश समा कलन करने पर, अब पुना खंडश समा कलन करेंगे, तो यह हो गया, X square E power X minus 2, इसमें हो जागा, X E power X minus, प्रथम का ओकलन, 1 into E power X dx, ठीक है, आप देखिए, दो का गुड़ा भी करेंगे, X square E power X minus 2, X E power X minus minus, प्लस, यहाँ पे E power X आ जागा, 2 का गुड़ा भी करेंगे, 2 E power X और प्लस C, तो यहाँ पे इस तरह से देखने को आपको यह मिल जागा answer, इसमें कोई भी truth यहाँ कुछ भी change नहीं करना है, देखि प्रसं, sin X log, sec X plus 10 X, इसको बनाएंगे प्रथम, इसको बनाएंगे द्विती, ठीक है, यह गया प्रथम, log, sec X plus 10 X, प्रथम फलन, द्विती का समाकलन, तो sin X का समाकलन हो जागा, minus cos X, प्रथम द्विती का समाकलन, minus integration, प्रथम का ओकलन करेंगे, d by dx प्रथम लिखेंगे, log, log, sec X plus 10 X, यह हो गया, और into, हम द्विती का करेंगे, वो आजागा, minus cos X, और total का dx, इस तरह से यह मैंने कर लिया, आगे इसको लिखेंगे, log, sec X plus 10 X, और यह, cos X, यह minus को बाहर कर देंगे, यह minus जो है, यहाँ पे आजागा, प्लस हो जाएगा, अब इसका करेंगे ओकलन, तो यह हो जागा, one upon sec X plus 10 X, into, sec X plus 10 X का हमें अलग से फिर से ओकलन भी करना पड़ेगा, अब इसका ओकलन क्या होगा, sec X का हो जागा, sec X 10 X, और प्लस 10 X का से जुकर X, तो इसको उपर लिखत हैं, sec X, 10 X into, into नहीं, प्लस 10 square, sorry, sec square X, sec square X, यह हो जागा, इसका ओकलन, और यह cos X, और D X, इतना मैंने कर लिया, अब इसके आगे समझेए, अब यहाँ से क्या करेंगे, sec X दोनों में common करेंगे, और नीचे वाले को cancel कर देंगे, यह हो जागा, minus log, sec X plus 10 X, और cos X, प्लस करेंगे, integration, यह sec X common करेंगे, यह मिल जागा sec X, और बचे का sec X plus 10 X, वो नीचे चा cancel, और यह बचे का cos X, तो cos X को लिखेंगे, one upon sec X into dx, ठीक है, इस तरह से हो गया, यह इस से cancel, क्या बचा, minus log, sec X plus 10 X, और प्लस, d X का क्या हो जागा, X हो जागा, अब प्लस C जोड़िए, आपका यह answer मिल जागा, इसको पहले लिखेंगे, इसको बार में लिखेंगे, तो भी आपका answer हो जागा, यहाँ पर cos X लिखना बूल गया है, तो इस तरह से आपका यह answer हो गया, चलिए बढ़ते हैं, question number 13, देखें, question number 13 है, वो लिखा है, integration CX log CX plus 10X, same वही question है, इस question में क्या है, sign के स्थान पे बस CX दिया है, और इसके पहले वाले question में, जो question number 12 था, उसमें से एक के जगा sign दिया था, बाकी सब वहीं था, तो इस question को आप लगाएंगे, और आप लगा के बताएंगे कि इसका answer आपने क्या लाया, ठीक है, question number 14 देखें, देखें, 14 question यह दो फलन है, इसमें हम प्रथम पलन इसको आपके खंड सा समाकलन कर लेते हैं, तो यह हो जागा प्रथम log x, दुथी का समाकलन करेंगे, तो मैं direct लिखूँगा, x की पावर 3 अपन 3 अप लस x, यह दुथी का समाकलन हो गया, minus प्रथम का ओकलन, और दुथी का समाकलन, और dx, ठीक है, यह पहले लिखे लेते हैं, x की पावर 3 अपन 3 प्लस x, और यह log x, minus करेंगे, इसमें देखे, अब क्या करना है, पहले में गुड़ा करेंगे, तो x से x कंसिल, x इसकार मिल जागा, x इसकार अपन 3, और दूसरे में गुड़ा करेंगे तो, क्या मिल जागा, गुड़ा नहीं करेंगे, तो x अपन x मतलब 1 म x log x minus इसका अलग करेंगे तो 1 upon 3 को बाहर करिए x square dx और minus हो जागाई है dx समाकलन कर लेते हैं x की पौर 3 upon 3 plus x log x minus 1 upon 3 x की पौर 3 upon 3 यह समाकलन हो गया minus यह x हो गया plus c कर दीजिए तो इसके आगे आप 3-3 आगे 9 कर दीजिए तो इसको मैं हटा लेता हूं सीधे 9 कर लेता हूं ठीक है इस तरह से आप छोड़ दीजी यह आपका answer हो जायागा ठीक question number आज का अंतिम है 15 देखिए 15 अंबर के question में लिका है integration यहाँ पे यह minus नहीं है मैं यहाँ पे पताने कैसे लगा लिया मुझे समझे कुदी नहीं आ रहा है x e पार x upon 1 प्लस x का whole square dx यह question है e पार x और यह जो x है इसको थोड़ा सा इसके अनुसार हम x को change करेंगे कैसे e पार x को बाहर करेंगे x को इसके अनुसार लिखेंगे तो बहु हो जागा x plus 1 और minus 1 upon x plus 1 का whole square dx ठीक है अब देखिए इसको अलग divide करेंगे e पार x x plus 1 upon x plus 1 का whole square पहले में divide कर लिया minus अब यह दूसरे में भी divide करेंगे e पार x 1 upon x plus 1 का whole square और यह total का dx ठीक है इसका अलग और इसका अलग हम समाकलन करेंगे अलग अलग समाकलन कर सकते हैं तो इसके आगे के question आप solve करेंगे क्योंकि यहां तक मैंने hint दे दिया कि किस तरह से इस question को करना है इसको अलग समाकलन करेंगे इसको अलग करेंगे उसके लिए खंडिसल समाकलन भी कर सकते हैं या जो भी नियम है आप कर सकते हैं इसको cancel करेंगे जो मिलेगा उसमें प्रथम दूती बनाके आप solve करेंगे solve करके बताएंगे कि क्या आपका answer आया हुआ है comment box में आपको बता रहा है ठीक है अब इसके बाद 15 question को मैंने जब complete कर लिया तो इसके अगले जो प्रश्णावली है वो है 7K और 7K आपको अगले live session में साम को 6 बजे चला जागा जो प्रती दीन साम को 6 बजे चला जाता है जय है